अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसी मेरी यूट्यूब फैमिली? I hope आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। असल में ना हमारा ऊपर जब काम हो रहा था ना तो नीचे भी बहुत डस्ट आती थी और अभी भी हो रहा है। आज लास्ट डे है, फ्राइडे में उसने कहा था कि मैं सारा कंप्लीट कर दूंगा। तो मैंने ये सोचा कि ऊपर हार्डनर वगैरह लग चुका है तो मैं सारी सफाइयाँ करवा लूँ। और ये जो जितनी भी ग्लास की चीज़ें थी ना वो मैंने सारी की सारी आज साफ़ करवाई। और अब मेरी मेड जो थी ना वो सारी जितनी भी डस्ट होती थी ना उसकी सारी वो मॉप लगा रही थी। तो जनाब उसके बाद मैंने सोचा कि मैं ना आ, कोई कंबल जो हैं वो मेरा और मेरी बेटी का था, मैंने कहा कि मैं उसको मशीन में डाल देती हूँ और धो शो लेते हैं, ज़रा अच्छी तरह से वॉश हो जाएंगे, धूप बड़ी अच्छी निकली हुई है। और जनाब उससे पहले मैंने कलेजी को ना, आज मैंने पकानी थी कलेजी, और मैंने ना उसमें सिरका डाल कर ना तो तकरीबन आधे घंटे के लिए उसको फ्रिज में रख दिया था, क्योंकि उससे क्या होता है कि उसकी सारी स्मेल जितनी भी कलेजी की होती है ना, जो उसकी अपनी खुशबू सी होती है, वो ख़त्म हो जाती है। तो यहाँ पर जनाब मैं सारा सॉफ्टनर डाल रही हूँ और आ, मैं इसमें सारा डालूँगी लिक्विड। और बस फिर मैंने मशीन चला दी और फिर मुझे ऊपर से आवाज़ आई कि बाजी आकर ना ऊपर देख जाएं, मैं हार्डनर लगाने लगा हूँ। तो जनाब ये हार्डनर अब लगने लगा था और ये देख रहे हैं कलर बिल्कुल चेंज हो गया हुआ है इस ये साथ वाली कबर्ड का, क्योंकि उसने उसका जो पहला कलर था वो उतार दिया था और अब ये हार्डनर लगा कर ना इसको अच्छे तरीके से ना अब इसका कलर एक सेम सेम कर देगा। और मैंने सारे फर्नीचर को अच्छी तरह से रैप कर दिया था ताकि जो है ना उसके ऊपर कोई, क्योंकि हार्डनर बड़ा सख्त होता है, वो हर चीज़ पे ना जब जम जाए ना तो उतरने का नाम नहीं लेता। तो बस ये फिर पंखा चला दिया था उसने हार्डनर लगाकर। और साथ साथ मैं आप लोगों को इसलिए दिखा रही हूँ, मैं दिखाऊँ आप लोगों को कि कलर पहले कैसा था और अब देखें बिल्कुल एक्यूरेट उसने एक जैसा कर दिया। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आज हमारा ये काम कंप्लीट हो गया था। Thank God कि वो आ गए थे जुम्मे को, वरना मुझे तो था कि शायद ना ये लोग आएँ, क्योंकि मैंने सोचा हुआ था कि सैटरडे को तो मैंने जाना ही जाना है अपनी बेटी को लेने, क्योंकि मेरी बेटी भी गई हुई थी और मुझे ये था कि मैं उसको बता बैठी हुई थी कि हम सैटरडे को आएंगे आपको लेने ना, तो ये लोग जाते तो मैंने जाना था ना। तो फिर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह उसने मेरा सारा काम कंप्लीट कर दिया। लेकिन फिर भी सैटरडे को ना यकीन करें सुबह थोड़ा सा काम रह गया था, वो भी करने वो लोग आए थे। और जो बाथरूम था ना उसमें जो जो उसकी चौकाट है वो भी रह गई थी थोड़ी सी ना होने वाली, पेंट, वो उसने की, पॉलिश सॉरी। और ये टेबल जो मैं आपको दिखा रही थी ना, ये भी जनाब उसने ना अच्छी तरह से मेरी साफ़ कर दी थी। मैंने दिखाई थी ना आप लोगों को कितनी ख़राब हो गई हुई थी। तो बस यहाँ पर हमारा माली भी आ गया था। आज ना बस दौड़ लगी हुई थी और मुझे ये था कि मैंने ना जितने पौधे हैं ना उनकी कटिंग करवानी है, थोड़ा सा नीट करना है और उसके बाद मैंने घास वगैरह भी लगवानी है। तो आज मैंने अपने माली से बोल रही थी कि भाई अल्लाह का नाम लेके शुरू हो जाओ और मेरा काम शुरू करके ना ख़त्म भी कर दो। तो खैर जनाब यहाँ पर अब मैं बनाने लगी हूँ कलेजी, और कलेजी मैं कैसे बनाती हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। मैं पहले अपना प्याज ब्राउन कर लेती हूँ, लाइट से ब्राउन, और उसमें सारी कलेजी डाल देती हूँ। और नमक नहीं डालना आपने कलेजी में बिल्कुल भी, क्योंकि नमक डालेंगे तो कलेजी हार्ड हो जाएगी, सख्त हो जाएगी। तो बस इसको भूनते रहना है और कलेजी को ना फुल आग पे बनाना है जब भी बनाना है, मीडियम तो करनी ही नहीं ना इसकी आग बिल्कुल। ये फुल आग में ही सारी गल जाती है इसमें। फिर उसके बाद आपने लहसुन अदरक की पेस्ट डालनी है अच्छी तरह, जब ये पानी छूट जाए। उसके बाद फिर टमाटर, हरा धनिया, हरी मिर्चें और उसमें सब कुछ, और उसके बाद ये जो होता है ना मेथी, ये और टमाटर, ये सब डाल के ना तो बस अच्छी तरह से बस भुनी जाना। जब ये भुन जाए तो लास्ट में दही डालकर बस इसको अच्छी तरह से फिर दोबारा भूनना और फिर दम पे लगा देना बस, और आग बंद कर देनी है, ठीक है। और उसके बाद जनाब यहाँ पर बनने लगी है mash ke dal। Mash ke dal मैंने बॉईल कर दी थी। मैं mash ke dal को बॉईल करके फिर बनाती हूँ। और उसके बाद जनाब मैंने जब प्याज लाइट ब्राउन हो गए उसमें मैंने टमाटर, हरी मिर्चें और लहसुन अदरक की पेस्ट और दही डाल कर ना अच्छी तरह से भून लिया था इस मसाले को। दही डाल के जब mash ke dal बनाएंगे ना तो बिल्कुल ढाबे वाली दाल बनेगी। और मिर्च और नमक आपने अपनी मर्ज़ी के हिसाब से डालना है। और उसके बाद मैंने वो उबली हुई दाल जो थी वो डाल दी थी इसमें। और लास्ट में जनाब मैंने इसमें हरी मिर्ची और हरा धनिया और गरम मसाला डालकर दम पे लगा दिया था। इतना मज़ा मज़े का टेस्टी सी ये mash ke dal बनी थी ना, मैं क्या बताऊँ आपको। कभी आप ट्राई करना, दही डाल के भून के बनाना, इसको बहुत मज़े की बनती है।
चलें जी, आज आपको दिखाती हूँ मैं अपना पिछला लॉन। मैं ना अपने इस लॉन में ना घास लगवानी है, तो ये सारी ना पिछले दिनों काम होता रहा ना जब हमारे घर में, तो ये सारी की सारी ख़राब हो गई, क्योंकि यहाँ से वो जाते थे ऊपर सारा आ, ये लग रही थी, रॉक वॉल हो रही थी और काफ़ी सारा काम हो रहा था, पेंट शेंट हो रहे थे। तो ये ना इधर से गुजरते थे और सारा का सारा जो है ना ख़राब हो गया। यहाँ पे बाल्टियाँ और पता नहीं क्या कुछ पड़ा होता था उनकी चीज़ें ना। तो अब मैंने यहाँ पे घास लगवानी है, क्योंकि मेरे हस्बैंड कह रहे थे कि अब मौसम आ गया है तो तुम ना घास लगवा लो। तो मुझे पौधों का और इस नेचर का ये मुझे बहुत अच्छे लगते हैं। तो मैं इंशाअल्लाह ताला ये बड़ा खूबसूरत सा लॉन बनाऊंगी और आ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी। अभी पौधे शौधे भी ये सारे लगेंगे यहाँ पर और ये हमारी बेल माशाल्लाह बड़ी हो गई हुई है। और जी।
मेरे घर के बैक यार्ड भी और फ्रंट यार्ड भी मेरा जो है ये बहुत खूबसूरत हुआ था, घास बहुत अच्छी लगी हुई थी, लेकिन जिस टाइम हमने रेनोवेशन शुरू की ना तो बस उसके फ़ौरन बाद ही ना ये सारा ख़राब हो गया था। और ये जनाब मेरा प्रेयर प्लांट अब ये बंद हो रहा था और इंशाअल्लाह ताला सुबह ये फिर से जो है ना खुल जाएगा इसके पत्ते सारे। तो जनाब ये मेरे बेटे ने जो बन लगवाया था सुहांजना का पौधा, ये माशाल्लाह बड़ा सारा हो गया और इंशाल्लाह नेक्स्ट नेक्स्ट ईयर जो है ना ये भी तनावर दरख्त बन गया होगा इंशाल्लाह। और जनाब ये देखें कितने खूबसूरत खूबसूरत से फूल बने हुए हैं। मैंने अपने मैं ना घास लगवाऊंगी और मैं पैच रखवाऊंगी बड़े बड़े ना, ताकि जितनी जल्दी हो सके ना तो ये सारी घास बन जाए। तो बस जी मेरा आज का व्लॉग इतना ही। आ, अगर आपको मेरा व्लॉग अच्छा लगा है तो इसको सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें विद फैमिली एंड फ्रेंड्स और मुझे दें इजाज़त। मैं इंशाअल्लाह ताला मिलूँगी आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। मुझे दुआओं में याद रखें, अपना ख्याल रखें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।